असलाम अलेकुम दोस्तों दोस्तों यह शिरूबा कमपनी की बेट सेलेंडर फ्लेट लाग मशीन है और इसका माडल नंबर है F007J तो आज में इसका आपको निडिल और लूपर की टाइमिंग किस तरीके से बांदी जाती है और इसका रियर गाइड का सेटिंग किस तरीके से की जाती है तो आएओ दोस्तों वडियो को स्टाट करते हैं अब इसका हम रियर गाइड एसेमली और यह चिम्टा फगेरा लगा लेंगे जोस्तों यह हमारा एक कन्नेक्टिंग बनावा है यह हमारा रियर गाइड को चला रहा होता है इसको हमने इस तरीके से इसका जो बैठा लेना है और पेकिंग को बैठाने के बाद ये एक प्लेट बनावा है आइल रोकने के लिए इसको यहां पर हमने ऐसे बैठा लेना है बैठाने के बाद इसका हम फनर पट्टी लगा लेंगे ये दो फनर पट्टी है इसके अंदर इसको हमने यहां पर इसे लगा लेना है यह दूसरा भी हम यहां पर इसे लगा लेंगे इसके बाद हम इसका यह रियर गाइड इसम्मली जो हमारा पूरा वो लगा लेंगे इसको बैठा लेना है आराम से और बैठाने के बाद फिर इसका ये रियर गाइड भी हम यहाँ पे लगा लेंगे रियर गाइड को हमने बैठाना है जगे पे ये हमारा रियर गाइड बैठगी है जगे पे और ये भी फिक्सah तीनों स्कुरू को हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे दोस्तों यहाँ पर हमारा यह डाई नंबर के हिलकी का स्कुरू है और इसके अंदर एक कट है तो इस कट को हमने इसे हिला के बैठा लेना है और बैठाके इसको हम टाइट कर लेंगे अच्छी तरीके से इसको हमने लूज नहीं छोड़ना है इसको हमने अच्छी तरीके से टाइट करके इसके उपर एक रबड लेएगा और रबड भी हम लगा लेगे बगिया जो हम टाइमिंग वगएरा बांदेंगे हैं तो यह चार नमबर की इलकी से और यहाँ पे दो नमबर की इलकी से इसकी हम टाइमिंग बांदेंगे के दोस्तों ये यहां पर इसका रबड लएगा इस रबड को हमने यहां फसा लेना है और ये स्कुरू को हम टाइट करते जाएंगे जब हम ये स्कुरू को टाइट करेंगे तो ये एक जिस्मेंट होना शुरू हो जाएगा खुद बखुद जब हम इसको टाइट करेंगे तो ये अंदर के तरफ जाएगा और जब हम इसको लूज करेंगे तो ये ब दोनों निदिल को हमने बिलकुल उपर के तरफ चडहा के लगानाये नीची की तरफ रखके नहीं लगानाये बिलkul जितने ऊपर एसे जाए आपने कि हमने ऊपर करके फिर लगानाय तो इसका जो आवाडिंग का सेटिंग किया जाता है वो आवाडिंग का सेटिंग निडिल के हिसाब से किया जाता है कि निडिल हमारा कितना मोटा चल रहा है या कितनी बारिक चल रही है तो अब ये हमारा nou-numbr का नीडिल है, नुँ नुम नुमर के मैं सेटिंग कर रहा हू máxim तो होजरी फैबरीक के आपर अकसर nou-numbr का नीडिल चल रहा होता है, इसको हमने ये दौनों नीडिल को अच्छी त़िके से ठन टाइट कर लेना है, के दोस्तों सकारियर console को को खुल हम पीछे कर लेंगे इसका जूर रियर काचार नॉम्मर की इंट करें वाट है इसको हमने खूल लेंगा है और खोल के इसको पीछे कर लेना है लिपर और निडिल की टाइमिंग जब बान लेंगे फिर हम रियर गाइड का सेटिंग करेंगे चुश्प करेंगे क्योंकि अभी हम सेटिंग करें हैं तो इसका क्लेम जाएना ये इसको सीधा करना हो गया से यूपर के हिसाभ से कपड़ें के हिसाभ से भाई ===3 annual perceptгор श्यक्ति शार करते जाएंगे तो य हबमें हैं identifying such a star और चौफर की दो तो उसके आगे करेंगे तो यहांसा पार थागे कís ईके पहला है कि आपका कपड़ा लाइट है और धागा जादा मोटा है तो आपने गस के हाइट को थोड़ा नीचे करना है क्योंकि धागा जब मोटा हो जाएगा बारिक निडिल का सुराग छोटा होता है तो उसके अंदर धागा ससरेगा नहीं सही इसी वज़े कर फंदा सही फूलता नहीं है तो इसी के हिसाब से फिर हम जब कपड़ा इसके अपर चला के चेक करेंगे और सब कुछ लगा के और इधर से नीचे से जाक के जब हम देखेंगे तो हमें फंदा फूलता हुआ नजर आएगा अगर फंदा छोटा फूल रहा है तो हमने गस का हाइड को थोड़ा सा नीचे करना एक एमेम तकरीबन और इसके लूपर होल्डर को थोड़ा सा पीछे कर देना तो तब भी हमारा होल टू होल रहेगा और इसका गस का हाइड को हम उपर कर देंगे कपड़े के हिसाब से और इसके लूपर होल्डर को हम आगे कर देंगे तब भी ये होल टू होली रहेगा होल टू होल तब आउट होगा जब हमारा बेल टाइमिंग आउट होगा हम इसका निडिल को सीधा करेंगे हम सीधा कैसे करेंगे इसका जो निडिल बार एक्जेस्मेंट स्कुरू है उसको हमने लूस कर लेना लूस करने के बाद यह हमारा निडिल बार एक्जेस्मेंट स्कुरू को लूस करके हलका साम टाइट कर लेंगे ताके जब हम इसका निडिल बार शाप्ट को मूव करवाएं हैं अब हम इसकी स्टिंग दिख लेंगा है हमारा दोनों इडिल एक जैसा लूपर को चूना चाहिए अभी विए आपको दिख रहा होगा एक लूपर जो है एक निडिल को लूपर जादा चूव रहा है और दूसरे निडिल को टक्कर मार रहा है और दूसरे निडिल को इतना नहीं चूव रहा है यानिके बिल्कुल भी टक्कर बगकर नहीं मार रहा है तो इसका किलेम को हम थोड़ा सा और करेंगे लूपर को थोड़ा सा अंदर के तरफ करना है इ loyalty करेंगे इस को इसको टाइट करेंगे होल्डर को इसका टाइट करेंगे तो ये अंदर के तरफ जाएगा तो ये टक्कर मारना बन कर देगा इसको निडल को हम इसे दबा के देख लेंगे इसके अंदर गेप आगिया है और आगे वालें पे भी हम देख लेंगे इस पे भी गेप आगिया है तो यह जादा अंदर हो गया थोड़ा सा बाहर करना जो लूपर होल्डर है हमारा इसको हमने थोड़ा सा बाहर करके फिर दोबार चेक कर लेना है इसी तरीके से इसका गेप दोनों को बराबर कर लेना है निडल को कि दोनों को एक जैसा चुए अभी भी जादा अंदर है बीख इसका जो केले में यह हमलका सा और घूंआएंगे इस तृम म confisc Istrice क्ले मौ て इस तरफ ऐसे घुमाएंगे और कि माने के बाद कि और भार को गार पर छोगर को इसका क्रेंगे नहीं कि अभी हल्ड़ा गेप है दोनों के अंदर इसके इसका गेप चेक करेंगे इसे अभी इस पर गेप नहीं है बिल्कुल भी इसी तरीके से आगे वाले पर भी गेप चेक करेंगे इस पर भी हलका सा गेप है तो इसके क्लेम को हलका सा हम इस तरफ मिलाएंगे यानिकि क्लेम को हम इदर से इसे गुमाएंगे हलका सा गुमाने के हब एक नंगर भी इसमें कर लेंगे। दो हेसे हब लुपर बाहरआ है कि हमने बाहर, किया बाहर करने के बाद अभी इसका आपलब है इसमें दूल करते हैं動 है। A ही निल पलब recognition वा ने ऐसी तरीके से dus खतम करना आपने गेप खतम करने के बाद अब आपको एक चीज और दिखाते हैं इधर से हमारा बराबर हो गया है गेप इधर से गेप नहीं है बिलकुल भी लेकिन अगर आप रिटन के तरफ देखेंगे इधर से इधर से आप देखिए इसमें गेप है यह बहुत साइड से गुजर जा रहा है है यह जैप नहीं होना चाहिए जी गेप कैसे खतम होगा इधर से करीब से गोजरना चाहिए बिलकुल दोस्तों यह इस जगे पर आपको एक इसकुरू दीख रहा होगा इसको हमने लूस कर लेना है लूस करने के बाद हम दो नमबर की इलकी ले लेंगे यहां पर यह इलकी से जब हम इसको ऐसे उपर नीचे करेंगे इसको आपको दीखेगा भी यह लूपर होल्डर हमारा हिलतव आपको दीख रहा होगा लूपर होल्डर हमारा अंदर बाहर हो रहा है जब हम इसको ऐसे टाइट करेंगे इसके इंदर से गेप खतम होता जाएगा जब हम इसको ऐसे लूस करेंगे तो हम बिल्कुल loss करते जाएंगे loss करते जाएंगे इसे loss करते जाएंगे तो हमारे looper holder में gap आजाए गया यह आपको दिख रहोगा भी यह gap आगी है इसके अंदर उसके पो जितना lose करते जाएंगे यह मोटे पत्रे needle के हिसाब सो होता है कि अगर आपने मोटा निडल लगाना है तो यहां से एक जिस्मेंट लाजमी करना है इसका अगर आप एक जिस्मेंट नहीं करेंगे तो निडल बार बार खराब भी होगा और लूपर में जब टकर के जाएगा तो वह सही काम भी नहीं करेंगा इदर से दिख रहा होगा आपक ओने लगा है तो इसको ऐसे तरह करते जाएंगे करते जाएंगे हमारा लूपर उस तरफ जाएगा और जैब यूटकम लूज Nature करेंगे इस तरब से गेप सही है और दूसरे तरब से हल्गा सा टक्कर मार के जा रहा है तो इस तरीके से टक्कर नहीं मारना चाहिए यह आपको दिख रहा होगा इसमें गेप नहीं है इसको हम थोड़ा सा लूस करेंगे ताकि इसके निडिल के हिसाब से हम एकजस्मेंट कर लें इसका यह भी हमने थोड़ा सा लूस किया लूस करने के बाद इसको हम चेक कर लेंगे अब यह बहतरीन है इधर वाला भी निडिल इतना ज्यादा टक्कर नहीं मार रहा और यह वाला भी निडिल इतना इसी तरीके से जब हम मोटा निडिल लगाएंगे इसको और लूस करना होगा और लूस करके इसके गेप को और बढ़ाना होगा जितना मोटा निडिल लगाते जाएंगे इसके गेप को बढ़ाते जाना और जितने पतला निडिल लगाएंगे इसका गेप को कम करते जाएंगे इसके जो चलने का है यह चलने का साइज कम जाद है यहां से हम कर रहे हैं तो यहां पर हम एक्जिस्मेंट करने के बाद इस स्कुरू को टाइट कर देंगे तो यह फिक्स हो जाएगा इस स्कुरू टाइट हमने कर दिया अब इसमें देखा यह जाता है अगर आप गोर करेंगे अभी जैसे कि इसका जो ये वाला निडिल है पहला निडिल ये होल टु होल आ रहा है और आगे वाला निडिल जो है ये थोड़ा सा फर्क होता है होल टु होल नहीं होता है तो ये इसके बनावट में ऐसा फर्क होता है इसी तरीके से अगर सेफटी और उसी में जो चेन लूपर जो लगा होता है उसी तरीके से होता है जासा आगे वाले निडिल का सेटिंग हुआ हुआ है कि ताकि मोटे पत्ले जगे पर इसकीप ना मारे दोस्तों अब इसका निडिल और लूपर का टाइमिंग माल लेते हैं अभी जैसे आपको दिख रहा ह होगा यह बहुत ज्यादागे अब ही हमने क्या करना है इसको 3 एम में पे यह कपड़े के हिसाब के आप कपड़े मोटा चल रहा है धागा बारीक चल ला है तो आपने अपने हिसाब से देख के ज़र से जब ढार जाकेंगे इदर आपको नजर आएगा यार फंदा कैसा फूल रहे है निडल का पंदा बील्कुल इसके साथ चिपकावा पूल रहा है तो हम इसके निडल बार के हाइड को फूल एक लए देंगे और अगर उसमें कोई इसकीप यहां कोई 30-20 का फरक आएगा तब हम इसके निडिल बार के हाइट को उपर निचे करके फिर देखेंगे अभी जो जिसके जेनियन सेटिंग है इसको हम 3 mm पे रखके सेट कर लेते हैं इसको हमने यहां पर ऐसे रखना है और इसके लूपर होल्डर को इसे आगे करते जाना है तो यह हमारा 3 mm का गेप आगिया है यहां पे अब जब हम 3 mm का गेप कर देंगे यहां पर इस जगे पे 3 mm का गेप करने के बाद क्या है कि अब हम जब इसका वील गुमा के देखेंगे तो टाइमिंग बहुत उपर से हो जाएगा उपर से इसलिए हो जाएगा कि इसका निडिल बार का हाइड बहुत नीचे है अब इसका हम निडिल बार का हाइड भी उपर करेंगे जब निडिल बार का हाइड उपर करेंगे तो दुबारा ही है खुद बखुद होल टू हो जाएगा जिस ऐसे यह हमने उपर कर लेना इसका किलेम फिर आउट हो जाएगा फिर आप ने देख किो सीधा कर लेना अभी हमसे च्ंई कर लेना है दो कर लेना है कि आगे वारे नडिल का उनीस बीस का फरक आता है इसी तरीके से return में भी हम देख लेंगे hole to hole आ रहा नहीं आ रहा है return में भी hole to hole आ रहा है तो इसको हम जितना भी छिड़े है hole to hole out नहीं होगा इसको हम कपड़े के हिसाब से 19 भी setting कर सकते हैं अब इसी तरीके से अगर और जादा लाइट कपड़ा सील रहे हैं आप कोई होजरी वगरा सील रहे हैं यह जो मैंने अभी सेटिंग बता है यह twill fabric का सेटिंग है twill fabric के ओपर बहुत अच्छा यह timing चलता है और अगर हम होजरी सील रहे तो इसको फिर हम धाई mm पर कर लेंगे को और कम आगे कर लेंगे लूपर को ऑने इसका गीडिल बार हइट को और उपर कर लेंगे s optimize होंधीरी फेबरीप पर हो जायाइगा 창 के लिए डिसका deprived कर लेंगे अगरो Since और निदेर सेंथे सक्वाइब चेक कर लेंगे इसके इंदर यारि अवाली निडिल अब हम गेप चेक कर लेंगे बहतरीन और अब हम इसका निडल बार एक्जिस्मेंट स्कुरू को टाइट कर लेंगे अच्छी तरीके से और दोस्तों यह निडिल इंब एक्जिस्मेंट इसको हम ने अब अच्छी तरीके से टाइट करना है जोस्तों इसका रीर गाइड को हमने इस तरीके से कहा है कि यह सफान फल्व कि को तैट करेंगे कि इतर मिला लेना इसको मिला ने के बाद और यह चार नमर वाले श्क्रू कौOP अईसे हल्का सा आई करेंगे ताकि यह एक जगे पर रोक जाई ह। फिन दॉसकी कर सकें है यह वी हमने इस फुन पेच जेके पर रोक है अलका सा और यहाथ से भी आगे पीछे हो अगर हम एसे अलका सा पीछे करना चाहें तो यह पीछे भी होगा इसके गेप को हमने चेक कर लेना है अब हम वील घुमा के देख लेंगे कि यह कोई टक्कर वककर को नहीं मार रहा है उसके निडल को हमने ऐसे स्क्रू को यहां से इसको लूज करना है यहां पर दो नंमर की हिलकी का स्क्रू लूज है यह समझ लई ہے जो रियर गाइड होल्ड़がとう पिच्छे के लिए चार नंम्र की हिल्डिकज क्रू लगावा था और खाली रियर गाइड को हमने अगर घुमाना हो ऐसे ऐसे यानि कि ऊपर कहीं से अगर हमने इसको ऐसे करना है या ऐसे करना है तो यहां से हम दो और आविक रहा होगा इसी तरीकर साब उसको सेट करना है अब हमने क्या करना इसके दोनों स्कुरूब को टाइट करएंगे ब्लाक के फैसा सपक्रओक भी है लुपर होलडर को numbers लेए लेके करना है और वाल्ट करके इसकी टाइमिंग बान लेनी है यह भी हमने इसको hole to hole कर लेना और इसके timing मुकम्मल कर लेना फिर उसके बाद हम इसको बन बन करके line में दे देंगे चलने के लिए यह हमने इसका hole to hole बराबर कर दिया return में भी चेक कर लेंगे बराबर है बिल्कुल बहतरीन काम कर रहा है और कोई टक्कर वक्कर भी कहीं पर नहीं मार रहा है अब हम इसके चार नमबर वाली LK स्क्रू को tight कर लेंगे यहां से ताके looper हमारा holder एक जेगे पर रूख जाए दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप लोग अच्छी लगे तो अपने दोस्त त्यारों के साथ लाजमी शेयर कीजेगा और अपने जोग पार्टनर के साथ भी लाजमी शेयर कीजेगा और अगर आप मेंसे कोई भाई नया है तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर ले ताके ऐसी कोई भी मैं नई वीडियो डालूं उसका notification आपको सबसे पहले मिल जाए एंड दोस्तों अला आपिस